जुलाई के बजट में सबसे ज्यादा एलोकेशन defence sector को मिला था, जहां एक बार फिर से 1.46 लाख करोड़ सरकार लगाने जा रही है। लेकिन इस बार का प्लान बिल्कुल अलग है। इस बार पूरा एक रोड मैप है जहां कितना पैसा कहां लगाना है पहले से डिसाइड है, और ये होने वाला है बहुत मास्टर स्ट्रोक। कैसे, यही आज की वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन हिट कर लीजिए, जिससे कि जो वीडियो अपलोड हो रही है आपको पता चल सके और आप फ़ायदा ले सकें, क्योंकि एक कदम आगे रहना है। और वहीं पर किसी भी अपडेट के लिए Telegram से जुड़ जाएं, जहां हमें कुछ भी लगता है ये ब्लू टिक चैनल है तो हम इसके अंदर अपडेट करते हैं। और वहीं पर 10 तारीख से, 10 सितंबर से शुरू हो रही है हमारी Stock Market मास्टर क्लास, जहां पे इंडिया में टेक्निकल एनालिसिस सिखाने में बेसिक क्लास की फी अलग ली जाती है, एडवांस की अलग ली जाती है, हैंड होल्डिंग की अलग ली जाती है, स्क्रीनर के नाम पे अलग ली जाती है। तो भैया यहाँ पर सब कुछ एक बहुत जेन्युइन फी में आपको दिया जाएगा, जहां 10 दिन की क्लास, 90 दिन की हैंड होल्डिंग जो पूरे हिंदुस्तान में कोई नहीं देता है रियल वे में टीचर के साथ, वो हम आपको देंगे, जिससे कोई भी नया इंसान अच्छे से सीख सकता है, सीख के डाउट क्लियर कर सकता है और तब मार्केट में पैसे कमाने के लिए तैयार हो सकता है। कॉल कीजिए nine seven zero eight zero nine four three two one, जहां पर बिना कमिटमेंट का रिवीजन सेशन मिलता है, क्योंकि आप सब बिगनर हैं, आपको बहुत समस्या आती है, तो वो सारी समस्याओं को दूर करते हैं अच्छे से सिखाते हुए, होमवर्क देते हुए, बहुत कुछ वो जो इंडिया में कोई नहीं देता। तो मौका ना जाए, कॉल कीजिए और सीट बुक कर लीजिए। सरकार ने यह भी कहा है कि 99% का ऑर्डर लोकल कंपनी को दिया जाएगा, मीन्स आत्मनिर्भर भारत बनेगा और वहां पर कंपनियां कौन-कौन होंगी ये भी बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो सबसे पहले बाइफर्केशन को समझते हैं कि कहां-कहां ये पैसा लगने वाला है, फिर प्रोडक्ट और उसके बाद कंपनी पर आएंगे, राइट। तो सबसे पहले कैपेक्स क्या है, 1.46 लाख करोड़ का, जिसमें इंडियन शिपयार्ड में 70,000 करोड़ यानी नेवी को 70,000 करोड़ जा रहा है सबसे ज्यादा। तो यहां पर कौन सा शेयर हो गया कमेंट में बता दीजिए जल्दी से। उसके बाद फ्यूचर रेडी कॉम्बैट व्हीकल यानी आर्मी को 50,000 करोड़ और एयरफोर्स एरो इंजन में 26,000 करोड़ की कहानी है। अब इससे ये तो समझ में आ गया कि डिफेंस की जो तीन आर्म्स है सरकार ने वहां फोकस कर लिया। अब हमें तोड़ना पड़ेगा एक एक, नेवी, आर्मी और उसके बाद एयरफोर्स, राइट। तो शुरू करते हैं इंडियन शिपयार्ड से। अब यहां पर देखें तो प्रोजेक्ट 17 ब्रावो, ठीक है, बिल्ड 7 एडवांस स्टील्थ फ्रिगेट, मतलब स्मॉल मल्टीपर्पस नेवल शिप बनाने के प्लान है इसके अंदर में।
उसके बाद डॉर्नियर 228 एयरक्राफ्ट, जहां पर सर्विलांस को, आईसीजी सर्विलांस को बढ़ाना है, पेट्रोलिंग कैपेसिटी को बढ़ाना है, सत्तर हज़ार करोड़ तो मैं बढ़ाई बता ही चुका हूं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव है इन्हांस नेवी कैपेबिलिटीज, जो नेवी की कैपेबिलिटी है उसको इंक्रीज करना है विद मॉडर्न वॉरशिप और पेट्रोलिंग कैपेसिटी, यानी जो सर्च चलते हैं उसकी कैपेसिटी और ज़्यादा इन्हांस होगी, तो कुछ भी आजू बाजू की कंट्री अगर करना चाह रही है तो वो हमें पता चल सकेगा। वहीं पर mega project will be split between two phase. First one phase will have four shipyard and another three, क्योंकि सात था तो पहले चार बनाएंगे और फिर तीन, ठीक है। तो अब यहाँ पे मझगांव डॉक यार्ड और गार्डन रीच क्या बनाएंगे, ये स्टील फ्रिगेट बनाएंगे और एच ए एल बनाएगा डॉर्नियर 228 एयरक्राफ्ट। तो जो जो बना रहा है उसका नाम आप पेपर में लिखते जाइए, ठीक है। अब चलते हैं दूसरे पर, जो है एफ आर सी वी, यानी फ्यूचर रेडी कॉम्बैट व्हीकल, यानी आर्मी का। तो F R C V project में क्या है, Indian army plan to acquire 1700 future ready combat vehicle to replace ageing ageing T seventy two tank. तो ये एक बहुत बड़ा चेंज होने वाला है। पचास हजार करोड़ की वैल्यू बता ही दिया है। क्यों? तो मॉडर्न आर्मी व्हीकल होगा भैया, जिसमें टैंक, कॉम्बैट व्हीकल, पूरा एक बहुत बेहतरीन लेवल पर कार्यक्रम होगा। प्रोडक्शन, तो tank will be made under make one procedure with over sixty percent indigenous content, ठीक है, और इंडियन कंपनी बनाएगी, ठीक है। अब कौन बनाएगी? तो भारत फोर्ज और लार्सन एंड टुब्रो बनाएंगे, ठीक है। एडिशनल में आए तो army will also acquire around hundred B M P two infantry combat vehicle, same company involve होगी। तो इस तरीके से ये बहुत सुंदर पीपीटी आई है जहां पर कौन क्या कर रहा है, करने वाला है, मैटर को क्लियर कर दिया गया है। अब थर्ड कहाँ है? एरो इंजन, राइट। तो चलिए एरो इंजन पे आते हैं। तो air defence fire control radar to detect, track aerial target and provide firing solution. तो ये तो सबसे बेहतरीन चीज होने वाली है, जहां पे डिटेक्ट भी करेंगे और फायर भी करेंगे। Approval for forward repair team, equipment for in situ repairs, तो रिपेयर जैसी जो चीजें ऑपरेशन में होती हैं उन पर काम की कहानी है, ठीक है। वहीं पर new engine for fighter plane आएगा, छब्बीस हजार करोड़ का कॉस्ट की कहानी है। तो कैपेक्स पे आते हैं तो ऑब्जेक्टिव क्या है कि भैया टारगेट डिटेक्शन करना है, ट्रैकिंग कैपेबिलिटीज को बढ़ाना है, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बीएल मैन्युफैक्चर करेगा air defence fire control radar को और फॉरवर्ड रिपेयर सिस्टम को एचएल मैन्युफैक्चर करेगा A L thirty one F P engine को। तो सबसे प्यारी और खास बात क्या थी, कौन क्या करेगा क्लियर है। तो हम कोई बाय सेल एडवाइस कभी देते नहीं है, ना आज दे रहे हैं, क्योंकि ऑलरेडी आपको पता है defence sector ऐसे ही रो रहा है, राइट, क्योंकि ऑलरेडी काफी अच्छा परफॉर्म कर चुका है, तो किसी को परेशान होने की जरूरत नहीं है। defence sector में गिरावट क्यों हो रही है? क्योंकि एक प्रॉफिट बुकिंग है जेन्युइन तौर पे, क्योंकि कोई भी चीज लगातार ऊपर नहीं जाती।
बट ये क्या है, ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। ये जैसे जैसे मिलेगा उनके रेवेन्यू में ऐड होगा, वो उनको एक लॉन्ग टर्म फ्यूचर बहुत अच्छा देने वाला है। तो दिस इज़ द वे जहां हम ऐसे सोचते हैं और विजन रखते हैं तीन से पाँच साल का, तब कमाते हैं। ऐसा नहीं कि किसी ने कुछ कह दिया, जाके खरीद लिया, फिर वो गिरने लग गया, फिर परेशान होने लग गए और फिर ब्लेम करने लग गए। तो जब चीज़ों को समझते हैं, जानते हैं, देखते हैं, तब लेते हैं फ़ायदा। तो लर्निंग अच्छी लगी हो तो सबके साथ शेयर कर दीजिएगा।